अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग urdu grammar के उन चेहरों को पहचानेंगे, urdu grammar के उन चेहरों से रूबरू होंगे जो चेहरे चाहे टेंथ क्लास हो या फिर ट्वेल्थ क्लास हो, हर एग्ज़ाम में देखने को मिलते हैं। जी हाँ, इसका मतलब ये हुआ कि urdu grammar के ऐसे चार टॉपिक को पढ़ने वाले हैं जो कि टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ, हर एग्ज़ाम में हर साल पूछे जाते हैं। जी हाँ, टेंथ हो या फिर ट्वेल्थ हो, और स्पेशली ये टेंथ और ट्वेल्थ के लिए ही है। तो आप लोग ज़रा इस टॉपिक को ध्यान से समझिएगा। वैसे तो urdu grammar के लगभग टॉपिक को, जितना भी टॉपिक है, हर एक एक टॉपिक को वन बाई वन करके मैं आप लोग को पढ़ाते आ रही हूँ। और अगर आप लोग इसका पहला वाला वीडियो नहीं देखे हैं, बहुत सारे टॉपिक को पढ़ा चुकी हूँ, तो ज़रूर देख लीजिएगा। urdu grammar आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि थर्टी थ्री परसेंट क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं urdu grammar से, ठीक है ना। तो जितना भी टॉपिक मैं urdu grammar का पढ़ा चुकी हूँ वो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। अगर आप लोग को प्लेलिस्ट नहीं मिल रहा है तो मैं आप लोग को बता भी दे रही हूँ कि कैसे आप लोग को प्लेलिस्ट ढूंढना है। देखिए, अभी आप वीडियो आप लोग प्ले किए हैं, लोगो दिखाई दे रहा होगा आप लोगों को gyapan academy का, मैं आप लोगों को यहाँ पर भी स्क्रीन पर भी दिखा दे रही हूँ। देखिए, सबसे पहले आप लोगों को लोगो पर क्लिक करना है। जो gyapan academy का लोगो है इस पर क्लिक करेंगे तो gyapan academy का होम पेज खुल जाएगा। उसके बाद से आप लोगों को जाना है प्लेलिस्ट के ऑप्शन पर। जैसे ही प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो उसी प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आप लोगों को urdu grammar for urdu grammar for session 2024 के नाम से urdu grammar का प्लेलिस्ट मिल जाएगा आप लोगों को। तो उसी पर आप लोग क्लिक करेंगे ना तो urdu grammar का प्रत्येक वीडियो वन बाई वन करके वहाँ पर अवेलेबल आप लोगों को मिल जाएगा 2024 के एग्ज़ाम के लिए, ठीक है ना। तो लगभग बहुत सारे टॉपिक को मैं कवर करा चुकी हूँ urdu grammar का जो है, तो आप लोग ज़रूर कंप्लीट कर लें। हर एक वीडियो आप लोगों के लिए अमृत के समान है urdu grammar का, तो एक भी वीडियो मिस नहीं कीजिएगा। और उन्हीं में से एक वीडियो आज का है जिसमें हम लोग चार टॉपिक को कवर करने वाले हैं और ये टॉपिक से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए फटाफट आज के इस वीडियो में इन सारे टॉपिक को, मतलब चारों टॉपिक को, इन चारों चेहरे को देख लेते हैं, ताकि इस तरह के चेहरे अगर आप लोग के एग्ज़ाम में देखने को मिले तो आप लोग तुरंत पहचान जाए। क्योंकि पहले से अब अगर आप लोग चेहरा देखे रहेंगे, टॉपिक पढ़े रहेंगे, तो अगर आप लोग के एग्ज़ाम में इस तरह के चेहरे देखने को मिलेंगे तो आप लोग तुरंत पहचान जाएंगे और सही आंसर लगा कर आएंगे, है ना। तो वीडियो को अंतर देख, वीडियो को आप लोगों को अंत तक बिना स्किप किए देखना है ताकि एक भी पॉइंट ना छूटे और हर एक पॉइंट को आप लोग बेहतर तरीके से समझ सकें। So without any delay let's go to start. समझते हैं वो चारों टॉपिक मैं लिख भी दी हूँ बोर्ड पर। जैसा कि देखिए, सबसे पहला है फ़ेल मारूफ, दूसरा है फ़ेल मजहूल, तीसरा है फ़ेल मुफरद और चौथा है फ़ेल मुरक्कब। जी हाँ, ये चार टॉपिक है और आप लोग देख सकते हैं, इनका डिफिनेशन भी मैं लिख दी हूँ, जो भी है आप लोग को समझ में आ जाएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फ़ेल तो आप लोग जानते ही होंगे, मैं बहुत बार आप लोगों को बता चुकी हूँ। फ़ेल को हिंदी में कहा जाता है क्रिया और इंग्लिश में कहा जाता है वर्ब। जी हाँ, वर्ब यानी कि काम को ही फ़ेल कहते हैं, किसी भी काम को क्रिया यानी कि वर्ब कहा जाता है। जैसे कि मैं अभी आप लोगों को पढ़ा रही हूँ तो पढ़ाना ये जो लफ्ज़ है, ये जो वर्ड है, इसको आप लोग क्या बोलेंगे? फ़ेल कहेंगे। तो पढ़ाना फ़ेल हो गया, लिखना, सुनना, दौड़ना, भागना, अक्सर फ़ेल के लास्ट में ना देखने को मिलता है। हंसना, खेलना, बोलना, दौड़ना, उठना, सुनना, लास्ट में क्या आ रहा है? ना ना ना। तो फ़ेल मतलब क्या? काम, क्रिया। और हर फ़ेल के लास्ट में क्या आता है? ना आता है। ये आप लोगों को मैं ऑलरेडी बता भी चुकी हूँ बहुत बार। लेकिन कुछ ऐसे भी शब्द होते हैं, कुछ ऐसे भी वर्ड होते हैं जिनके लास्ट में ना आता है लेकिन वो फेल नहीं होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल में है नाना, नाना के लास्ट में ना है लेकिन नाना फेल नहीं है, वर्ब नहीं है, नाना एक इस्म है यानी कि नाउन है। तो ये चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखना है। समझते हैं कि एक एक करके इन चारों को समझ लेते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि फ़ेल मारूफ किसे कहते हैं। फ़ेल तो आप लोग समझ गए हैं, काम को यानी कि क्रिया को ही फ़ेल कहते हैं। फ़ेल मारूफ यानी कि वह फ़ेल, वह क्रिया, वह काम या फिर वह वर्ब जिसका फ़ाइल मालूम हो, यानी कि काम करने वाले इंसान का नाम मालूम हो। फ़ाइल का मतलब क्या? सब्जेक्ट, यानी कि काम करने वाला व्यक्ति, ठीक है। तो वह क्रिया, वह काम जिसका फ़ाइल मालूम हो यानी कि सब्जेक्ट मालूम हो, काम करने वाले इंसान के बारे में आपको पता हो कि किसने ये काम किया है, उस तरह के फ़ेल को कहते हैं क्या? फ़ेल मारूफ। अब एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। देखिए, महमूद आया था, आया था यानी कि आने का काम हुआ है, ठीक है। तो आया था क्या हो गया? फेल हो गया, यानी कि क्रिया, काम हो गया। आना क्या है? काम है। तो आया था ये क्या हो गया? फेल। लेकिन इस काम को किया किसने? फाइल कौन है? सब्जेक्ट कौन है? तो वो है महमूद। तो महमूद आप लोगों को पता चल जा रहा है ना कि हाँ इस काम को किसने किया? महमूद ने किया, यानी कि फाइल पता है। तो इस तरह के फेल को क्या कहेंगे? फेल मारूफ। तो आया था ये क्या हो जाएगा? फेल मारूफ कहलाएगा, ठीक है। उसी तरह देखिए, सलीमा फूल तोड़ रही थी। तो सलीमा फूल तोड़ रही थी, इसमें फूल तोड़ने का तो काम हुआ है, लेकिन किसने फूल तोड़ा है? फाइल कौन है? सब्जेक्ट कौन है? काम करने वाला इंसान कौन है? क्या दिया है? तो हाँ बिल्कुल दिया है, इसमें दिया है सलीमा, यानी कि सलीमा फूल तोड़ रही थी। फाइल कौन है? सलीमा, यानी कि इस वो इस सेंटेंस में पता चल जा रहा है कि फाइल यानी कि सब्जेक्ट कौन है, सलीमा है। तो इस फेल को यानी कि फूल तोड़ने को क्या कहेंगे? फेल मारूफ कहेंगे। तो सलीमा फूल तोड़ रही थी, इसमें जो वर्ब है यानी कि फेल है वो फेल मारूफ है, क्योंकि सब्जेक्ट यानी कि काम करने वाला इंसान आपको पता चल गया है कि सलीमा है।
ठीक है, आई होप आप लोग को इतना समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा है फेल मजहूल। ठीक, फेल मारूफ का उल्टा होता है फेल मजहूल, यानी कि वह फेल, वह काम जिसका फ़ाइल मालूम नहीं हो। जैसे कि ख़त लिखा गया, ख़त तो लिखा गया है, काम तो हुआ है, लेकिन काम करने वाला इंसान कौन है, उसका नाम क्या है, नहीं बताया गया है। सिर्फ इतना लिखा गया है कि ख़त लिखा गया। अब ख़त किसने लिखा, फ़ाइल कौन है, सब्जेक्ट कौन है, नहीं पता है। तो ये ख़त लिखना, ये जो क्रिया है, ये फ़ेल जो है, इसको आप लोग क्या कहेंगे, फ़ेल मजहूल कहेंगे, क्योंकि इसका फ़ाइल मालूम नहीं है, सब्जेक्ट मालूम नहीं है। ठीक है, अब आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा दोनों में अंतर क्या है। दोनों एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है, उल्टे हैं। फ़ेल मारूफ जिसका फ़ाइल मालूम हो, यानी कि सब्जेक्ट मालूम हो, काम करने वाले इंसान का नाम पता हो, लेकिन फ़ेल मजहूल उसको कहते हैं जिसका फ़ाइल यानी कि सब्जेक्ट पता ना हो, काम करने वाले इंसान का नाम ही पता ना हो। जैसे कि ख़त लिखा गया, शाहिद मारा गया, शाहिद तो मारा गया, लेकिन मारने वाला कौन है, किसने मारा, ये नहीं बताया गया है, फ़ाइल नहीं बताया गया है। तो इस तरह के सेंटेंस को क्या कहेंगे, इस तरह के फ़ेल को क्या कहेंगे, फ़ेल मजहूल कहेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, तीसरा है फ़ेल मुफरद। किसे कहते हैं फ़ेल मुफरद? वह फ़ेल जिसमें सिर्फ एक लफ्ज़ हो, यानी कि एक लफ्ज़ वाला फ़ेल क्रिया क्या कहलाता है, फ़ेल मुफरद कहलाता है। जैसे कि देखना, इसमें एक ही लफ्ज़ है ना, खाना, हंसना, बोलना, सीखना, सुनना, तो ये सब एक लफ्ज़ है। देखिए देखना ये एक लफ्ज़ है, ठीक है, खाना ये एक लफ्ज़ है, ये एक लफ्ज़ का फ़ेल है यानी कि क्रिया है। तो इस तरह के फ़ेल को क्या कहेंगे, फ़ेल मुफरद कहेंगे। लेकिन अगर वहीं पर देखा जाए चौथे टॉपिक की, फ़ेल मुरक्कब की, तो फ़ेल मुरक्कब वह फ़ेल है जो दो लफ्ज़ों से बना हुआ हो। जैसे कि दुआ करना, दुआ करना ये भी फ़ेल है। दुआ करना क्या है, काम ही ना है। दुआ करना क्या है, काम है, क्रिया है। लेकिन दुआ करना में दो लफ्ज़ है, एक तो दुआ और दूसरा करना, तो ये दो लफ्ज़ों से बना हुआ फ़ेल है, क्रिया है। तो जो दो लफ्ज़ से बना हुआ फ़ेल होता है ना, क्रिया होता है, उसको क्या कहते हैं, फ़ेल मुरक्कब कहते हैं। इसीलिए इसको क्या कहेंगे, फ़ेल मुरक्कब कहेंगे, क्योंकि इसमें दो लफ्ज़ है। लेकिन अगर वही यहाँ पर देखें तो सिर्फ देखना, इसमें अकेला यही लफ्ज़ है, देखना। तो देखना को आप लोग क्या बोलेंगे, देखना को कहेंगे आप लोग फ़ेल मुफरद। ठीक है, खाना, हंसना, बोलना, जिसमें अकेला लफ्ज़ हो और वो फ़ेल हो, ध्यान रहे वो फ़ेल यानी कि क्रिया होना चाहिए। ठीक है, तो अकेले लफ्ज़ जो कि फ़ेल हो उसको क्या कहेंगे, फ़ेल मुफरद कहेंगे। उसी तरह ये आप, आप लोगों को तो समझ में आ ही गया, उस तरह के फ़ेल जिसमें दो लफ्ज़ हो उसे फ़ेल मुरक्कब कहेंगे। दुआ करना, गाली देना, मदद करना, ठीक है ना, रिश्वत लेना, सुने होंगे आप लोग। तो जिसमें दो लफ्ज़ हो और वो दोनों फ़ेल हो तो उसको क्या कहेंगे, फ़ेल मुरक्कब कहेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये चारों टॉपिक। अब चलिए हम लोग समझते हैं कि इस तरह से इस ये जो चारों टॉपिक है, इन चारों टॉपिक से किस तरह के क्वेश्चन आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। जी हाँ, अगर आप लोग अगर देख लेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं तो आप लोगों को एक तरह से आइडिया लग जाएगा और ये चारों टॉपिक याद भी हो जाएगा। ठीक है, तो अभी मैं बोर्ड मिटाती हूँ और क्वेश्चन लिखती हूँ कि इन चारों टॉपिक से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस किस तरह से क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में 2024 के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैं बोर्ड पर क्वेश्चन को लिख दी हूँ और आई होप आप लोग को साफ साफ दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि बोर्ड पर लिखा हुआ साफ साफ नहीं दिख रहा है और बहुत बार मैं आप लोगों को बताई भी हूँ कि इसलिए साफ साफ नहीं दिखाई देता है बोर्ड पर लिखा हुआ, क्योंकि आप लोगों का मोबाइल का जो क्वालिटी है ना वो लो हो गया है। आप लोग वीडियो के कोने में थ्री डॉट आता है, वहाँ पर क्लिक करके वीडियो की क्वालिटी बढ़ाने का ऑप्शन आता है, तो वहाँ पर क्लिक करके आप लोग वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लें। चार सौ अस्सी पिक्सल नहीं तो सेवन ट्वेंटी पिक्सल में कर कर देखेंगे तो जो भी मैं बोर्ड पर लिखी हुई हूँ वो एकदम साफ साफ और क्लियर दिखाई देगा, हर एक बिंदु भी दिखाई देगा जो बोर्ड पर लिखा गया है। ठीक है, यहाँ तक कि वीडियो की स्पीड बढ़ाने और घटाने का भी ऑप्शन आता है। इतना सारा फीचर्स यूट्यूब ने दिया है और आप लोग कमेंट करके बोलते हैं कि बोर्ड पर लिखा हुआ साफ नहीं दिखाई दे रहा है। पहले आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए और तब देखिए, यहाँ तक कि जूमिंग का भी सिस्टम है, जूम करके आप लोग देख सकते हैं। ठीक है ना, तो अगर आप लोग को धुंधला दिखाई दे रहा होगा तो क्वालिटी बढ़ा लीजिए। ठीक है, फिलहाल देखिए क्वेश्चन को हम लोग समझते हैं। यहाँ पर अगर जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ समझ में आया है ना, तो क्वेश्चन का आंसर देना आप लोगों के लिए यूँ बाएं हाथ का खेल है। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन, मंदरजा ज़ैल में से कौन फ़ेल मुरक्कब नहीं है? क्या पूछा जा रहा है? मंदरजा ज़ैल। मंदरजा ज़ैल मतलब याद रखिएगा, जिस तरह हिंदी में होता है निम्नलिखित, है ना, उसी तरह उर्दू में होता है मंदरजा ज़ैल, यानी कि मंदरजा ज़ैल का मतलब क्या, निम्नलिखित, यानी कि नीचे लिखा हुआ। ठीक है, तो मंदरजा ज़ैल में से कौन फ़ेल मुरक्कब नहीं है, यानी कि इन चारों ऑप्शन में से कौन फ़ेल मुरक्कब नहीं है। इन चारों फेल में से, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा वो फेल है जो फेल मुरक्कब नहीं है। अभी मैं आप लोग को क्या बताई कि वह फेल जो दो लफ्ज़ों से मिलकर बना हो उस तरह के फेल को फेल मुरक्कब कहते हैं। और यहाँ पर पूछा जा रहा है कि फेल मुरक्कब इन चारों ऑप्शन में से कौन सा नहीं है। तो देखिए, गाली देना ये दो लफ्ज़ों से मिलकर बना हुआ फेल है। रिश्वत लेना ये ऐसा फेल है जो दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है, यानी कि ये भी फेल मुरक्कब है, ये भी फेल मुरक्कब है, और शिकायत करना ये भी फेल मुरक्कब है, यानी कि इन चारों ऑप्शन में से कौन फेल मुरक्कब नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि देखना, ये अकेला ऐसा लफ्ज़ है जो कि फेल है। ठीक है, यानी कि ये क्या है, फेल मुफरद है। Option number A is the right answer. I hope आप लोग ए लगाए होंगे, बाकी ये तीनों जो है ना गलत उत्तर हो जाएगा, क्योंकि ये तीनों क्या है, फेल मुरक्कब है।
ठीक है। और क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि फ़ेल मुरक्कब नहीं है। ध्यान मतलब यहाँ पर ना बहुत सारे स्टूडेंट गलती कर देते हैं, वो ऊपर मतलब ऊपर ही ऊपर क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, मंदरजा ज़ैल में से कौन फ़ेल मुरक्कब नहीं है, और उनके दिमाग में ये होता है कि बताना रहता है कि फ़ेल मुरक्कब दर्ज ज़ैल में से कौन है, ठीक है, और वो गलत आंसर लगा देते हैं। उनको लगता है कि फ़ेल मुरक्कब बताना है, जबकि यहाँ पर क्या क्वेश्चन पूछा गया है, फ़ेल मुरक्कब नहीं है, यानी कि इन चारों में से कौन ऐसा ऑप्शन है जो फ़ेल मुरक्कब नहीं है। तो गाली देना, रिश्वत लेना, शिकायत करना, ये चारों क्या है, फ़ेल मुरक्कब है। Option number A is the right answer, ये फ़ेल मुरक्कब नहीं है, देखना फ़ेल मुफरद है, ठीक है। दूसरे को छोड़कर मैं तीसरे पर आती हूँ। दूसरा का मैं जवाब नहीं दूंगी, दूसरे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद देंगे। ये स्पेशली आप लोगों के लिए तैयार किया गया क्वेश्चन है, ठीक है ना। अगर आप लोग सच में समझे हैं जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ, तो आप दूसरे क्वेश्चन का आंसर हंड्रेड परसेंट दे पाएंगे। और मैं आप लोगों के कमेंट को पढ़ूंगी, और मतलब अगर आप लोगों के द्वारा सही आंसर दिया गया क्वेश्चन का तो वो तो आप लोगों को हार्ट मिलेगा। तो आप लोग दूसरे क्वेश्चन को पढ़िए और इसका सही आंसर आप लोग अपने हिसाब से सोच समझ कर दीजिए, सही आंसर होना चाहिए, ठीक है। ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा कि दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चलिए तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दर्ज ज़ैल में फ़ेल मुफरद की पहचान करें। यहाँ पर आप लोग को फ़ेल मुफरद बताना है, यानी कि वैसा फ़ेल जो सिर्फ एक लफ्ज़ से बना हो, एक लफ्ज़ से बना हुआ फ़ेल फ़ेल मुफरद कहलाता है, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन ए में है ख़त लिखना, इसमें तो दो लफ्ज़ है, यानी कि दो लफ्ज़ों से बना हुआ ये फ़ेल है, तो ये तो फ़ेल मुरक्कब हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए तो होगा नहीं। बी देखिए ख़त लिखा गया, इसमें तीन लफ्ज़ है और वो भी नहीं तो ये एक सेंटेंस है। ख़त लिखा गया, ज़रा आप लोग सोचिए ये कौन सा फ़ेल हो सकता है, ये फ़ेल मजहूल है। जी हाँ, फ़ेल मजहूल किसे कहते हैं, जिसका फ़ाइल मालूम ना हो। ख़त लिखा गया, ख़त तो लिखा गया लेकिन किसके द्वारा लिखा गया है, किसने लिखा है, ये नहीं बताया जा रहा है, यानी कि ये फ़ेल मजहूल हो गया, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी देखिए, महमूद ने ख़त लिखा, महमूद ने ख़त लिखा, इसका फ़ाइल मालूम है, यानी कि ख़त किसने लिखा ये पता है, फ़ाइल दिया गया है, तो ये फ़ेल मारूफ हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए भी नहीं होगा क्योंकि ये फ़ेल मुरक्कब है, ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा क्योंकि ये फ़ेल मजहूल है, ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा क्योंकि ये फ़ेल मारूफ है। तो ऑप्शन नंबर डी देखिए तो लिखना, क्या ये फ़ेल मुफरद है? तो बिल्कुल ये फ़ेल मुफरद है, क्योंकि फ़ेल मुफरद तो उसी को कहते हैं ना जो फ़ेल एक लफ्ज़ से बना हो, तो ये एक लफ्ज़ का बना हुआ फ़ेल है ना, तो इसको क्या बोलेंगे, फ़ेल मुफरद। Option number D is the right answer. I hope आप लोग भी डी लगाए होंगे, ठीक है। अब दूसरे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से कमेंट में लिखिएगा और इसका सही आंसर दीजिएगा। दर्ज ज़ैल में फ़ेल मजहूल की पहचान करना है और ये चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए में है साजिद दौड़ रहा था, बी में नईम को पीटा गया, सी में है महमूद स्कूल नहीं गया और डी में है सलीमा ने क्या कहा। ये सलीमा ने क्या कहा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है उस तरह है। तो ये दूसरे क्वेश्चन का आप लोगों को आंसर कमेंट में लिखकर बताना है। चलिए जो भी सही आंसर बताएगा उसको gyapan academy की तरफ से हार्ट मिलेगा, ठीक है। मैं आप लोगों को कमेंट को ज़रूर पढ़ूंगी।
चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब इसलिए करें ताकि हमारी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।